My dear students, अस्सलाम वालेकुम। आज के वीडियो में हम जिस पोएम की समरी डिस्कस करेंगे उस पोएम का नाम है Try Again. ये poem W E Hickson या विलियम एडवर्ड Hickson ने लिखी है। ये पोएम 10th class के इंग्लिश के सिलेबस में शामिल है। हम ये समरी उर्दू तर्जमा के साथ पढ़ेंगे ताकि इस पोएम की अंडरस्टैंडिंग आपको अच्छे तरीके से हो जाए। तो आइए शुरू करते हैं। Try Again. Try Again is a thoughtful and optimistic poem by W E Hickson. यहाँ पर थॉटफुल का मतलब है जो सोचने पर मजबूर करे या जो सोचने की तरगीब दे, और ऑप्टिमिस्टिक पोएम ऐसी पोएम जो मुस्तकबिल को लेकर बहुत पुरउम्मीद हो। विलियम एडवर्ड Hickson की ये नज़्म हमें यानी रीडर्स को सोचने की तरगीब देती है और मुस्तकबिल के बारे में पुरउम्मीद रहने का पैगाम देती है। This poem is the exemplar of the lesson of courage, bravery, elegance and patience. यहाँ पर एग्जाम्पलर का मतलब है मिसाल या नमूना, लेसन सबक, करेज कहते हैं हौसला को, हिम्मत को, ब्रेवरी बहादुरी, एलिगेंस वक़ार, इज़्ज़त और पेशेंस का मतलब सब्र। ये नज़्म हिम्मत, बहादुरी, वक़ार या इज़्ज़त और सब्र का सबक देती है। Trying again and again leads to success. Trying again and again, बार बार कोशिश करना, लीड्स टू रहनुमाई करता है या लेकर चला जाता है, सक्सेस कामयाबी। बार बार कोशिश करना हमें कामयाबी की तरफ ले जाता है। The message of this poem is universal. Message पैगाम, यूनिवर्सल का मतलब है जो कायनाती हो, यानी दुनिया के हर एक शख्स के लिए हो। ये नज़्म हमें कायनाती पैगाम देती है, यानी इस नज़्म में एक ऐसा पैगाम है जो दुनिया के सारे इंसानों के लिए है।
If we fail in our first attempt, we should not get depressed. Fail नाकाम, फर्स्ट अटेम्प्ट पहली कोशिश, डिप्रेस्ड मायूस होना, परेशान होना। अगर हम अपनी पहली कोशिश में नाकाम हो जाएं तो हमें मायूस नहीं होना चाहिए। We should try again with more energy and strength. We should try, हमें कोशिश करनी चाहिए, अगेन दोबारा, विद मोर एनर्जी ज़्यादा ताकत के साथ, एंड स्ट्रेंथ और तवानाई के साथ। पहली बार कोशिश करने में अगर हम नाकाम हो जाएं तो हमें दोबारा ज़्यादा ताकत और तवानाई के साथ कोशिश करनी चाहिए। Surrendering to obstacles or challenges is against the dignity of man. Surrendering to हार मान लेना, ऑब्स्टेकल्स रुकावटें, चैलेंजेस मुश्किलात, अगेंस्ट ख़िलाफ़, डिग्निटी ऑफ मैन इंसान की अज़मत। मुश्किलात और रुकावटों के सामने हार मान लेना इंसान की अज़मत के ख़िलाफ़ है। Failure strengthens man to try again with strong determination. Failure नाकामी, स्ट्रेंथन्स मैन इंसान को ताकत मुहैया करती है, टू Try Again दोबारा कोशिश करना, विद साथ, स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन मजबूत कुव्वत इरादी। नाकामी इंसान को मजबूत कुव्वत इरादी के साथ दोबारा कोशिश करने का हौसला बख्शती है या ताकत मुहैया करती है। A wise person always learns from his failure. A wise person एक अक्लमंद शख्स, ऑलवेज लर्न्स हमेशा सीखता है, फ्रॉम हिज फेलियर अपनी नाकामी से। अक्लमंद शख्स हमेशा अपनी नाकामी से सीखता है। The spirit of trying again vanishes man's fear. Spirit जज्बा, ट्राइंग अगेन दोबारा कोशिश करना, वैनिशेस ख़त्म कर देता है, मैन्स फियर इंसान का खौफ। दोबारा कोशिश करने का जज्बा इंसान के अंदर छुपे हुए खौफ को या डर को ख़त्म कर देता है।
We should never get disheartened if we make mistakes. We should हमें चाहिए, नेवर कभी नहीं, गेट डिसहार्टेंड दिल छोटा करना, मायूस हो जाना, इफ़ अगर, वी मेक मिस्टेक्स हम गलतियां करते हैं। अगर हम गलतियां करें तो हमें दिल छोटा नहीं करना चाहिए या हमें मायूस नहीं होना चाहिए। Failure does not mean the game is over. Failure नाकामी, डज नॉट मीन मतलब नहीं है, द गेम खेल, ओवर ख़त्म। नाकामी का ये हरगिज़ मतलब नहीं है कि खेल ख़त्म हो गया। It means life is asking you to prove your fortitude with more constructive effort and be a pace setter. It means इसका मतलब है, लाइफ इज़ आस्किंग यू ज़िंदगी आपको कह रही है, टू प्रूव योर फोर्टिट्यूड कि आप अपने हौसले को साबित करें, विद मोर कंस्ट्रक्टिव एफर्ट ज़्यादा तामीरी कोशिश के साथ, एंड बी और बन जाएं, आ पेस सेटर एक मिसाल दूसरों के लिए। नाकामी का मतलब ये नहीं होता कि खेल ख़त्म हो गया, बल्कि इसका ये मतलब होता है कि ज़िंदगी हमसे ज़्यादा तामीरी और बेहतर तरीके से कोशिश करके अपने हौसले को, अपनी हिम्मत को साबित करने का कह रही है, ताकि हम दूसरों के लिए एक मिसाल बन सकें और वो हमारी पैरवी करें। तो बच्चों, ये थी आपकी summary Try Again की, जो कि लिखी है विलियम एडवर्ड Hickson ने। अगर आप ये समरी इम्तिहान में बगैर गलती किए हुए लिख दें तो आपको इंशाअल्लाह पाँच में से पाँच नंबर आएंगे, यानी 100% सक्सेस इंशाअल्लाह।
Thanks for watching. Please subscribe my channel. Also like and share this video with your friends. Thanks.